दोस्तों Realme ने 10,000 के प्राइस ब्राकेट में काफी सारे स्मार्टफोन को लाँच किया है अभी हाली में Realme 5S भी लाँच हुआ था जो 9,999 की कीमत पर आया था और उस फोन का हमने कंपारजन भी किया है Redmi Note 8 और Vivo U20 के साथ ये रहा उस वीडियो का लिंक इनकेस आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप डेफिनिटली जाके उसे चेक आउट कर सकते हैं और भी कई सारे फोन्स हैं Realme के जो आपको 10,000 के प्राइस ब्राकेट में मिल जाएंगे जैसे की Realme C2 और हाली में Realme 3 Pro की कीमत भी गिर कर 9,999 हो गई है वो भी काफी बढ़िया फोन है इस प्राइस रेज में अब ऐसे में Realme ने एक और फोन को लांच किया है जो है Realme 5i जिसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं ये रहा इस फोन का बॉक्स और इसकी प्राइसिंग और अवेलिबिलिटी की सारी जानकारी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है इस वीडियो पर हम करने वाले हैं इस फोन की अन्बॉक्सिंग और आप से हम बात करेंगे इसके डिजाइन के बारे में इस फोन का जो फुल रिव्यू है वो आप कल हमारे चानल पर देख सकते हैं कल इस फोन का फुल रिव्यू हम अपने चानल पर लाइब करेंगे तो definitely हमारे चैनल को subscribe करें और जो bell icon है उस पर भी tap करतें ताकि आपको हमारी वीडियो का notification मिल जाए तो मेरा किसी देरी के शुरुआत करते हैं इस unboxing की और बताते हैं आपको इसके design के बारे में तो में आपको हमारी आपको हमारी कोसे देरी के गया कपी और भी उस Geraldine हमारी के बारे वीडियों अपको अवो पस्वरुआत भी करें के भीडियों चानल को मैं हमारी को थेश्चश чаें light गहि Mayo Plato में तो तो इन स्वरू़को झावको स्वरूबो को साए तो दोस्तो ये थी unboxing realme 5i smartphone की और जैसा कि आपने देखा कि आपको box के अंदर एक 10W का charger मिलता है एक USB cable मिलती है Micro USB cable type-c port नहीं है इस phone में Micro USB cable आपको मिलती है और इस phone के साथ आपको एक case नहीं मिलता which is not a good thing क्योंकि आजकल almost हर smartphone के साथ आपको case तो मिली जाता है चाहे वो किसी भी price bracket में हो फिल्हाल हम बात करते है realme 5i के design के बारे में realme ने एक बिल्कुल नया design प्रिजेंट किया है इस phone के साथ sunrise design कहा है realme ने इस नए design को क्योंकि यहां पर इस phone के side से sun की तरह जो sun rays होती है वैसा ही कुछ हमें यहां पर glow देखने को मिलता है और अगर हम इस design की बात करें तो यह काफी बढ़िया है solid looking smartphone है यह इसकी grip काफी अच्छी है और जो हमने पहले देखा था realme 5S में वो था diamond cut design उसके comparison में definitely हम इस design को prefer करेंगे क्योंकि यह design की look अलग है look and feel बिलकुल अलग है आपको काफी बढ़िया experience मिलेगा in hand feel काफी बढ़िया है इस smartphone की grip भी काफी अच्छी हो जाती है और इस phone की जो overall look and feel है वो काफी बढ़िया है यहाँ पे आपको सारे ports भी देखने को मिल जाते है और यह camera setup भी काफी अच्छे से place किया गया है कौन सा camera setup है यह कितने megapixel camera आपको मिलता है यह सारी चीज़ है तो हम आपको कल बताएंगे हमारे full review में realme 5iK तो definitely हमारी उस video को miss मत करिएगा फिलाल इस video में हम यही कहेंगे कि यह design काफी बढ़िया है काफी solid looking smartphone है यह और इसकी in hand feel काफी बढ़िया है grip भी काफी अच्छी है और अगर आपको sweaty hands की problem है तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस phone पर smudges आसानी से नहीं आएंगे दोस्तों दो colors में मिलेगा आपको यह phone जो हमारे पास color है that is aqua blue और एक और color है forest green forest green color तो हमने अभी तक देखा नहीं है लेकिन अभी aqua blue color है यह हमें काफी बढ़िया लग रहा है काफी unique looking smartphone है यह और इसके color की वज़े से यह और भी बढ़िया हो जाता है in fact I think realme ने इस बार in terms of colors एक नया approach choose किया है overall presentation के मामले में realme ने इस बार थोड़ा ज़ादा effort किया है in fact आपने देखा होगा कि जो box है उसे भी realme ने पूरा yellow color में दिया है box के जो compartments है वो भी yellow color के है तो I think realme ने इस बार design में थोड़ा सा extra effort डाला है और इस effort को definitely appreciate करना चाहिए that's it guys यह थी एक quick unboxing और design overview realme 5i का अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो इसे जरूर like करें और comments में हमें बताए कि आपको इसका color कैसा लगा हम कल आप से मिलेंगे realme 5i के full review के साथ तब तक के लिए धन्यवाद